बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज मैं आपको उर्दू पढ़ाऊँगी Mont Beginner की। अलिफ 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 से स्त्री, अलिफ से स्त्री, अलिफ से ऊँट, अलिफ से ऊँट, अलिफ से अंगूर, अलिफ से अंगूर। देखें बच्चों, सब में शुरू में अलिफ आ रहा है, ऊँट में, स्त्री में भी अलिफ लगा है, अंगूर में भी अलिफ लगा है। बे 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 से बिल्ली, बे से बिल्ली, बे से बकरी, बे से बकरी, बे से बत्तख, बे से बत्तख। बच्चों, सब में बे लगा है, बिल्ली में बे, बकरी में बे शुरू में, बत्तख में बे। बिल्ली आपने घर में देखी होगी, बकरीद पे बकरी भी देखी होगी, तालाबों में बत्तख भी देखी होगी तैरती हुई आपने। पे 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 से पायलट, पे से पायलट, पे से पंखा, पे से पंखा, पे से पत्ता, पे से पत्ता। बच्चों, पायलट जहाज़ उड़ाता है, हवाई जहाज़ उड़ाता है। गर्मी लगती है तो हम पंखा चलाते हैं। दरख्तों पे कितने पत्ते लगे हुए होते हैं, देखे हैं ना आपने। ते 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 से तितली, ते से तितली, ते से ताला, ते से ताला, ते से ताज, ते से ताज। तितली तो आपने फूलों पे देखी होगी। ताला भी जब हम घर बंद करके जाते हैं, ताला लगाते हैं, बादशाह सर पर अपने ताज पहनता है। शायद आपने बादशाह को ना देखा हो। टे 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 से टोपी, टे से टोपी, टे से ट्रैक्टर, टे से ट्रैक्टर, टे से टमाटर, टे से टमाटर। बच्चों, सब में शुरू में अल्फाज में ट्रैक्टर, टोपी, टमाटर, टे आ रहा है। सर पे आप अपने टोपी पहनते हैं, खेतों में हल चलाते हैं ट्रैक्टर से, और टमाटर तो आप खाते ही होंगे। से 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 समर, से से समर, से से साबुत, से से साबुत। समर फल तो आप खाते हैं और साबुत कीनू खाते होंगे, साबुत सेब खाते होंगे, साबुत है कटा हुआ नहीं।
जीम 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 से जग, जीम से जग, जीम से जीप, जीम से जीप, जीम से जैकेट, जीम से जैकेट। बच्चों जग में भर लेते हैं हम पानी खाने के वक्त और अपने दस्तरखान पे, डाइनिंग टेबल पे रखते हैं, इससे हम पानी पीते हैं। जीप भी आपने सड़क पे देख ली होगी और जैकेट भी आप पहनते होंगे। चे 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 से चाँद, चे से चाँद, चे से चीता, चे से चीता, चे से चिड़िया, चे से चिड़िया। बच्चों रात को आसमान पे आपने चाँद देखा? देखिएगा। चीता भी जंगल में भी होता है, ज़ू में भी है, चिड़ियाघर में। चिड़िया तो घर में भी आपके आती होगी, देखी होगी, दाना उसको खिलाया करें। हे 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 से हौज़, हे से हौज़, हे से हुक्का, हे से हुक्का। बच्चों हौज़ में नहाते हैं, कभी देखा आपने? आप नहाए? हुक्का अक्सर बूढ़े लोग पीते हैं। खे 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 से खरगोश, खे से खरगोश, खे से खरबूजा, खे से खरबूजा, खे से खैमा, खे से खैमा। खरगोश आपने देखा? नहीं तो चिड़ियाघर में, ज़ू में जाके देखिएगा। खरबूजा भी खाया करें, बड़ा फ़ायदेमंद होता है। खैमे में जिन लोगों का घर नहीं होता वो रहते हैं। बच्चों आगे देखिए, दाल, ये दाल है, दाल, दाल से दरख्त, दाल से दरख्त, दाल से दफ्तर, दाल से दफ्तर, दाल से दवात, दाल से दवात। आपने दरख्त तो बहुत सारे देखे होंगे, हरे हरे पत्ते लगे होते हैं। दफ्तर भी अब्बू जाते हैं, ऑफिस जाते हैं, अपने अंकल जाते हैं। दवात इंक पॉट देखी होगी, उसमें इंक होती है, पेन में डालते हैं। डाल डाल, डाल से डॉल्फिन, डाल से डॉल्फिन, डाल से डॉक्टर, डाल से डॉक्टर। बच्चों डॉल्फिन मछली की एक किस्म है। समंदर में जो मछलियाँ होती हैं ना, बहुत सारी किस्मों की होती हैं। एक किस्म का नाम डॉल्फिन है। डॉक्टर हमारा इलाज करता है, बीमार हो जाते हैं हम तो इलाज करता है। डाल आ रहा है डॉक्टर में पहले, डॉल्फिन में पहले डाल आ रहा है।
ज़ाल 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 से ज़ख़ीरा, ज़ाल से ज़ख़ीरा। बच्चों, जो चीज़ ज़्यादा हो जाती है उसको संभाल के रख लेते हैं, ख़राब ना हो। बहुत सारी चीज़ जो जमा कर लेते हैं उसको कहते हैं ज़ख़ीरा ज़ख़ीरा। रे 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 से रीछ, रे से रीछ, रे से रेल, रे से रेल, रे से रॉकेट, रे से रॉकेट। बच्चों, रीछ जंगल में भी होता है, ज़ू में भी है, चिड़ियाघर में। ज़रूर अब्बू के साथ जाइएगा चिड़ियाघर, ज़ू, सारे जानवर देखिएगा। रेलगाड़ी में आपने सफ़र किया होगा, गए होंगे कहीं पर तो रेलगाड़ी देखी होगी। रॉकेट आसमान पे जाता है, बहुत तेज़ उड़ता है, इसमें आप लोग नहीं बैठे होंगे। ड़े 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 से पहाड़, ड़े से पहाड़। पहाड़ में आखिर में ड़े आ रहा है, देखें बच्चों, या आपने ऐसे पहाड़ कहीं गए हों तो देखे होंगे। जे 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 से ज़र्राफ़ा, जे से ज़र्राफ़ा, जे से ज़ेबरा, जे से ज़ेबरा, जे से ज़िप, जे से ज़िप। बच्चों, ज़ू जाइएगा, चिड़ियाघर जाइएगा, वहाँ पे ज़राफ़ा होगा और ज़ेबरा भी आप देखेंगे, ज़रूर देख के आइएगा। ज़िप तो हमारे कपड़ों में लगी होती है, आपने देखी होगी ज़िप। ये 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 से जाला, ये से जाला। बर्फबारी होती है ना पहाड़ी इलाकों में, बहुत सर्दी होती है, आसमान पे से बर्फ़ गिरती है, उसको कहते हैं जाला, जाला बारी हो रही है। सीन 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 से सांप, सीन से सांप, बहुत ख़तरनाक होता है। सीन से सुई, सीन से सुई, सीन से सेब, सीन से सेब। बच्चों, सांप तो बहुत ख़तरनाक होता है, बच के रहना। सुई से तो अम्मी सीती हैं, छूना छुया छूना नहीं वरना चुभ जाती है। सेब रोज़ाना खाया करो, रोज़ाना सेब खाया करो, सेहत अच्छी होती है। शीन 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 से शेर, शीन से शेर, शीन से शार्क, शीन से शार्क, शीन से शुतुरमुर्ग, शीन से शुतुरमुर्ग। बच्चों, शेर तो जंगल में होता है, ज़ू में, चिड़ियाघर में भी है, देख कर आइएगा। असली शेर, ये तो तस्वीर है।
मछली की एक और किस्म होती है, उसको शार्क मछली भी कहते हैं। पीछे डॉल्फिन देखी थी, ये शार्क ऐसी होती है। शुतुरमुर्ग, इसकी गर्दन भी लंबी सी होती है, इसकी टांगें भी लंबी लंबी होती हैं। ज़ू में आप इसको भी देखिएगा शुतुरमुर्ग को। स्वाद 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 से साबुन, स्वाद से साबुन, स्वाद से संदूक, स्वाद से संदूक, स्वाद से सुराही, स्वाद से सुराही। बच्चों, साबुन से मुंह धोया करो, नहाना चाहिए। साफ़ सुथरा हम अपने आप को कर लेते हैं साबुन लगाकर। साबुन लगा के नहाया करो, साबुन लगा के मुंह हाथ धोया करो। संदूक में अम्मी कपड़े रखती होंगी। सुराही में हम पानी रखते हैं, वो ठंडा हो जाए तो हम पीते हैं। ज़ुआद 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 से ज़ईफ़, ज़ुआद से ज़ईफ़। बच्चों, ज़ईफ़ बूढ़े आदमी को कहते हैं। आपने बूढ़े लोगों को देखा होगा, वो ज़ईफ़ लोग होते हैं। दादा, दादी, नाना, नानी, ये ज़ईफ़ होते हैं। तोए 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 से तोता, तोए से तोता, तोए से तैयारा, तोए से तैयारा, तोए से तायर, तोए से तायर। बच्चों, तोता तो बहुत सारे लोगों के घरों में होता है, आपने देखा होगा। जंगलों में भी बहुत तोते होते हैं। तैयारा उड़ता है आसमान पे, हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तैयारे में बैठ के। तायर, बहुत सारे परिंदे जंगल में, शहरों में रहते हैं, सारे परिंदों को हम कहते हैं तायर। जुआ जुआ ज़ोए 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 से जुल्मत, ज़ोए से जुल्मत, ज़ोए से ज़रूफ़, ज़ोए से ज़रूफ़। अल्लाह ताला की अज़मत, कुदरत, जुल्मत है, नूर है, अल्लाह का नूर है, जुल्मत है। ज़रूफ़ बर्तन। एन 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 से उकाब। इंग्लिश में भी आपने पढ़ा था, ई फॉर ईगल। एन से उकाब, ये भी परिंदा है एक। एन से ऐनक, ऐनक हम लगाते हैं देखने के लिए, हमें साफ दिखाई देता है। एन से ऐनक। एन से इमारत, एन से इमारत। इमारतें होती हैं, बहुत से घर होते हैं, ऑफिसेस बने हुए होते हैं, होटल्स होते हैं, वो सब इमारतें होती हैं। गैन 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 से गुंचा, गैन से गुंचा, गैन से गुब्बारा, गैन से गुब्बारा, गैन से गोताखोर, गैन से गोताखोर। बच्चों, गुंचा कली खिलती हुई देखी होगी आपने फूलों की। गुंचा, गुब्बारा भी आपने उसमें हवा भर के फुलाया होगा। बर्थडे पे भी आपने गुब्बारा लेकर आए होंगे, घर सजाया होगा। समंदरों में जो तैर लेते हैं, पानी के अंदर चले जाते हैं तैरते हुए, उनको हम कहते हैं गोताखोर। फे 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 से फुव्वारा, फे से फुव्वारा, फे से फुटबॉल, फे से फुटबॉल। आपने देखा पानी कैसा उछल कर निकल रहा होता है फुव्वारे में से? फुव्वारा देखा होगा ज़रूर। और फुटबॉल भी खेली होगी, पैर से अपने किक मार के फुटबॉल खेलते हैं। काफ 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 से कमीज़, काफ से कमीज़, काफ से कायदे आज़म, का, काफ से कायदे आज़म, काफ से कलम, काफ से कलम। बच्चों, कमीज़ तो आप पहनते हैं, आपको पता है। कायदे आज़म, कायदे आज़म पाकिस्तान बनाया था कायदे आज़म ने। हमारा मुल्क पाकिस्तान है, इसमें हम रहते हैं, इसे कायदे आज़म ने बनाया है। कलम से हम लिखते हैं, देखा होगा अब्बू लिखते हैं, बड़ी अम, बड़े भाई बाजी लिखती हैं कलम से। काफ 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 से केतली, काफ से केतली, काफ से केला, काफ से केला, काफ से कबूतर, काफ से कबूतर। बच्चों, सब तीनों अल्फाज में केतली, केला, कबूतर, काफ आ रहा है शुरू में। केतली में हम चाय बनाते हैं, केला हम खाते हैं छील कर। कबूतर तो देखा होगा उड़ते हैं, हम दाना देते हैं, तुम भी दाना दिया करो, सवाब भी मिलता है कबूतर को दाना देने में। गाफ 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 से गेंद, गाफ से गेंद, गाफ से गुड़िया, गाफ से गुड़िया। देखें गेंद में, गाफ में गाफ आ रहा है, गेंद में भी गुड़िया में भी। गेंद से आप खेलते हैं और गुड़िया से भी आप खेलते हैं। लाम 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 से लट्टू, लाम से लट्टू, लाम से लाइट हाउस, लाम से लाइट हाउस। बच्चों, लट्टू से भी खेलते हैं। और रोशनी का मीनार होता है रास्ता दिखाने के लिए पानी के जहाज़ों को, अक्सर साहिल पे बना होता है।
मीम, मीम, मीम से मछली, मीम से मछली, मीम से मोटर, मीम से मोटर, मीम से मलका, मीम से मलका। बच्चों, आपने मोटर देखी है, इसमें बैठे भी होंगे कार में। मछली, ये मीम से मछली है। मछली की बहुत सी किस्में होती हैं और बादशाह की जो बेगम होती हैं उन्हें हम मलका कहते हैं। बादशाह को भी नहीं देखा हमने, मलका को भी नहीं देखा, तस्वीर में देखा है, आप भी देखिए। नून, नून, नून से नर्स, नून से नर्स, नून से नल, नून से नल, नून से नारंगी, नून से नारंगी। बच्चों, ये नर्स है, बीमारों की देखभाल करती है। हमारे नलों में पानी आता है ना, नल भी देखा है आपने। और नारंगी कीनू तो खाया होगा, उसको नारंगी भी कहते हैं। देखें तीनों अल्फाज में नून आया है पहले। वाओ, वाओ, वाओ से वरक, वाओ से वरक, वाओ से वेल मछली, वाओ से वेल मछली। पेज जो होता है बुक का, कॉपी का, उसको हम क्या कहते हैं? वरक। और मछली की भी ये किस्म है, वेल मछली भी मछली की एक किस्म है। बहुत सारी किस्में होती हैं मछली की। हे, हे, हे से हेलीकॉप्टर, हे से हेलीकॉप्टर। उड़ता है, उड़ता हुआ कभी देखा है? इसके पर ऊपर उड़ रहे होते हैं। हे से हाथी, हे से हाथी। चिड़ियाघर ज़रूर जाइएगा अब्बू के साथ, वहाँ पे हाथी की भी सवारी कीजिएगा। छोटी ये बड़ी ये से यक्का, यॉक, ये से यॉक, ये से यक्का, ये से यूनिफॉर्म। यॉक भी एक जानवर है। यक्का ये गाड़ी में लगा हुआ है, गाड़ी के साथ इसको यक्का कहते हैं। यूनिफॉर्म आप भी पहनते हैं, स्कूल आते हैं, एक सा एक से जो कपड़े पहनते हैं उसको यूनिफॉर्म कहते हैं। बच्चों, ये हुरूफ़ हैं और इन्हें हुरूफ़ तहज्जी कहते हैं। मेरे साथ पढ़िए। अलिफ, बे, पे, ते, टे, से, जीम, चे, हे, खे, दाल, डाल, ज़ाल, रे, ड़े, ज़े, ये, सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, तोए, ज़ोए, ऐन, गैन, फ़े, काफ, काफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हे, दो चश्मी हे, हमज़ा, छोटी ये, बड़ी ये। बच्चों, मैंने आपको किताब पढ़ाई, हुरूफ़ तहज्जी पढ़ाए। आप रोज़ाना यूट्यूब में खोल कर मोबाइल पर रोज़ाना याद किया कीजिए। इम्तहान में ये सुनेंगे आपसे। स्कूल खुलेगा, इम्तहान होंगे या आपको सुनेंगे, आपका सुनेंगे। आपको कॉपियों पे भी काम दिया है होमवर्क में, अपनी कॉपियाँ लाकर जमा कराइए, होमवर्क की नई कॉपियाँ लेकर जाइए। अब मैं आपको होमवर्क दूंगी। बच्चों, आपको हुरूफ़ तहज्जी जीम तक दिए हैं, इस हफ्ते पक्के याद कीजिए। मैंने पूरे पढ़ाएं, अगले हफ्ते उससे आगे याद कीजिएगा। हुरूफ़ तहज्जी इस हफ्ते अलिफ़ से जीम तक, और ख़ाली जगह पुर करें। ऐसे करते हैं, अलिफ़ के बाद क्या आना चाहिए? बे, इधर लिख दीजिएगा बे। फिर क्या आना चाहिए? बे के बाद क्या आता है? पे, पे इधर लिख दीजिएगा, जिसके नीचे तीन नुक्ते होते हैं। ते लिखा हुआ है, ते के ऊपर दो नुक्ते होते हैं। फिर टे, यहाँ पे टे खुद आप लिखिएगा, टे के ऊपर तोए भी बनाते हैं। से लिखा हुआ है, खाली जगह आपको भरना है आगे। से के बाद जीम, देखें ये ऊपर बना हुआ है ना जीम, ऐसा जीम यहाँ बना दीजिएगा। अब यहाँ पे हुरूफ को आपको मिलाना है। देखें ये पे से पे को मिला दिया है ना, ऐसे आप अलिफ को इस अलिफ से मिलाइए, से को ये से दिया है इससे मिलाइए, लाइन लाइन खींचिएगा स्केल से। टे को इस टे से मिलाइए, ते को इस ते से मिलाइए, जीम को ये ऊपर दिया है जीम इससे मिलाइए, बे को ये बे दिया है देखें इससे मिलाइए, और से को ये से दिया है इससे मिलाइए। बच्चों, उर्दू में तीन नज़में क्लास में भी आपको याद कराई थी। चंदा मामू, गुड़िया, बुलबुल का बच्चा, ये ज़बानी याद कीजिए, इम्तहान में सुनेंगे, ये याद करिए, आपके सिलेबस में दी हुई हैं।
बच्चों, इस्लामियात में ये सवाल के जवाब दिए हैं, सवाल भी दिए हैं, जवाब भी आपके सिलेबस में ये याद करिए, इम्तहान में सुने जाएंगे। अभी क्लास में मिस ने भी याद कराए थे आपको। हमारा दीन क्या है? हमारा दीन इस्लाम है। इस्लाम को मानने वालों को क्या कहते हैं? इस्लाम को मानने वालों को मुसलमान कहते हैं। हम कौन हैं? हम मुसलमान हैं। जो दीन को इस्लाम नहीं मानता उसे क्या कहते हैं? जो दीन इस्लाम को नहीं मानता उसे काफिर कहते हैं। जो दीन इस्लाम को नहीं मानता उसे क्या कहते हैं? जो दीन इस्लाम को नहीं मानता उसे काफिर कहते हैं। हमको किसने पैदा किया है? हमको अल्लाह ताला ने पैदा किया है। सारी दुनिया को किसने पैदा किया है? सारी दुनिया को अल्लाह ताला ने पैदा किया है। क्या अल्लाह एक है? जी हाँ, अल्लाह एक है। क्या अल्लाह का कोई शरीक है? जी नहीं, अल्लाह का कोई शरीक नहीं। हम किसकी इबादत करते हैं? हम अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर कितनी नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं? अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर पाँच नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं। बच्चों, आपके सिलेबस में जनरल नॉलेज के क्वेश्चन दिए हैं, ये ज़ुबानी याद करना है, इम्तहान में ज़ुबानी सुने जाएंगे, ओरल होगा। हम कौन हैं? हम मुसलमान हैं। पहला कलमा क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। पहले कलमे का तर्जुमा क्या है? अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मुसलमानों के दीन का क्या नाम है? मुसलमानों के दीन का नाम इस्लाम है। मुसलमान किसे कहते हैं? मुसलमान वो हैं जो अल्लाह ताला को अपना खालिक व मालिक मानते हैं और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का आखिरी नबी मानते हैं। इस्लाम हमें किस चीज़ का हुक्म देता है? इस्लाम हमें नेकी और भलाई का हुक्म देता है। बच्चों, हमें अच्छे अच्छे काम करना चाहिए। अम्मी का अदब करना चाहिए, अब्बू का अदब करना चाहिए, अपनी मिस का अदब करना चाहिए, किसी को सताना नहीं चाहिए, बेजा ज़िद नहीं करना चाहिए, हम मुसलमान हैं ना, हमारे नबी ने हमें ये हुक्म दिया है। सल, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये हुक्म दिया है कि हमेशा सच बोलो, वादा खिलाफ़ी ना करो, किसी को तंग ना करो, अच्छे लोगों के काम आओ, लोगों का अच्छा चाहो, अपने बड़ों का हुक्म मानो, सबके साथ अच्छी तरह पेश आओ। बच्चों, ये ज़रूर किया करो, सवाब मिलता है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इसकी तालीम दी है, यह अल्लाह का हुक्म है। आगे बच्चों, ये याद करें कुरान मजीद क्या है। कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है। कुरान मजीद में कितने सिपारे हैं? कुरान मजीद में तीस सिपारे हैं। बच्चों, मैंने आपको उर्दू की किताब पढ़ाई और ये सिलेबस भी पढ़ाया। आप रोज़ाना यूट्यूब खोलकर मोबाइल का और रोज़ाना इसको याद किया कीजिए, रोज़ाना याद किया कीजिए। इम्तहान में सुनेंगे, लिखवा कर देखेंगे। स्कूल जैसे ही खुलेगा उसके थोड़े दिन के बाद इम्तहान होंगे, इम्तहान की तैयारी कीजिए। बच्चों, आपकी बहुत सारे बच्चों की फ़ीस जमा नहीं हुई है, अम्मी से कहिए अक्टूबर नवंबर की फ़ीस जमा करें।